Hello students, good afternoon everyone and welcome to the global world. अभी एक ट्वीट और यहाँ पर आया जो आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अब ये ट्वीट क्या है और किससे रिलेटेड है हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले तो देख लीजिए, school_education_department जो है, स्कूल शिक्षा विभाग जो है, इनकी साइड से जस्ट थोड़ी ही देर पहले अभी ये ट्वीट किया गया है। क्या किया गया है? नवनियुक्त शिक्षकों के लिए स्थानांतरण नीति में थोड़ी सी शिथिलता यहाँ पर की गई है, मतलब थोड़ा सा यहाँ पर कुछ चेंजेस किया गया है। अब इसके अंदर चेंजेस क्या है आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। राज्य मंत्री श्री ने नवनियुक्त शिक्षकों के लिए स्थानांतरण नीति को शिथिल करने के कुछ निर्देश दिए हैं। अब नवनियुक्त शिक्षक स्थानांतरण के लिए आवेदन कर सकेंगे। इसका मतलब क्या होता है, जितने भी नए टीचर्स हैं यदि वो अपने प्लेस को बदलना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर उनके लिए जो है वेबसाइट ओपन कर दी गई है, है ना। अब वो क्या कर सकते हैं, अपने प्लेसेस को चेंज कर सकते हैं। और इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है ये आप देख सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो है, राज्य मंत्री ने नवनियुक्त शिक्षकों के लिए स्थानांतरण को शिथिल करने का निर्देश दिया है। अब आसानी से आप स्थानांतरण मतलब अपना प्लेस चेंज कर सकते हैं। मान लो उस जगह जो लोकेशन आपको अलॉट हुई है उस जगह आप नहीं पढ़ाना चाहते, दूसरे प्लेस पर पढ़ाना चाहते हैं, तो वहाँ के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। वहाँ पर सारे स्कूल की लिस्ट खुल जाएगी। अब किसको प्रायोरिटी मिलेगी ये भी इसके अंदर मेंशन किया गया है। नवनियुक्त शिक्षकों को आपस में परस्पर स्थानांतरण की पात्रता होगी, किंतु पूर्व से कार्यरत शिक्षकों के साथ परस्पर स्थानांतरण नहीं होगा। जो पहले से कार्य कर रहे हैं, है ना, उनके साथ आपका स्थानांतरण नहीं होगा, ठीक है। स्थानांतरण है तो नवनियुक्त शिक्षकों की परस्पर वरीयता उनकी टीईटी रैंक के आधार पर की जाएगी, जो आपका स्कोर है, है ना। अगर जैसे कि जिसको हंड्रेड प्लस स्कोर लगा है, मान लो वन ज़ीरो थ्री उनका स्कोर है, अगर वो बोलते हैं मुझे इस प्लेस पर चाहिए तो उनको प्रायोरिटी मिलेगी, उनको उस जगह पर पढ़ाने का मौका दिया जाएगा। फिर जैसे जैसे स्कोर कम होता जाएगा उनकी प्रायोरिटी यहाँ पर कम होती जाएगी, उनको कम प्राथमिकता यहाँ पर दी जाएगी। तो रैंक के बेसिस पर ये सिलेक्शन होगा, है ना। और जहाँ पर प्लेसेस खाली होंगे वहीं पर ये चेंजेस होंगे। पूर्व कार्यरत जो शिक्षक हैं ऑलरेडी उनके साथ आपकी सीट को चेंज नहीं किया जाएगा। स्पेशली इसके अंदर मेंशन किया हुआ है, है ना। नवनियुक्त शिक्षकों को आपस में परस्पर स्थानांतरण की प्राप्तता होगी। मान लो हम दो प्लेस अज्यूम कर लेते हैं, अगर ये चीज़ आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूज कर रही हो, है ना। अब ए वाले को यहाँ पर जाना है प्लेस बी पे, है ना। मान लो इस शहर में आप चाहते हैं कि मेरी पोस्टिंग इस शहर में हो जाए, लेकिन वहाँ पर यदि नए पद हैं, है ना, मतलब खाली वैकेंसीज हैं, तो ही आपका सिलेक्शन वहाँ पर हो पाएगा। पुराने टीचर को रिप्लेस करके आपको नहीं दिया जाएगा उनका स्थान, ठीक है। तो जितनी भी जगह जितनी भी खाली वैकेंसीज है उसके बेसिस पर आपको यहाँ पर अपना प्लेस चेंज करने का मौका दिया जा रहा है, ठीक है। अभी वेबसाइट पर थोड़ा सा ग्लीच वगैरह है, कुछ एरर आ रहा है, मतलब आप यदि चेंज करने की कोशिश करेंगे तो फ़िलहाल नहीं होगा, हो सकता है एक दिन में ये चालू हो जाए। अभी यदि आप ओपन करके देखें तो शायद ये चीज़ ओपन नहीं होगी, है ना। अभी जैसा मैंने करके देखा है उस हिसाब से तो ये चीज़ इसमें मेंशन हो रही है।
यू आर नॉट अलाउडेड इस तरीके से कुछ लिखा हुआ आ रहा है। ओके, तो आप ये देख सकते हैं ये अभी एक ऑफिशियल अपडेट आया है। जैसे हो सकता है थोड़ी देर में ये साइट सब एक साथ तो लॉगिन कर रहे हो, उस वजह से दिक्कत आ रही हो, एरर आ रही हो, हो जाएगा ये थोड़ी देर में चल जाएगी ये साइट भी, ठीक है। तो यही एक अपडेट आप सभी के साथ देनी थी। और जितने भी स्टूडेंट अभी कल भी कुछ तीन से चार पीडीएफ आई थी वो मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर कर दी है और व्हाट्सएप पर भी स्क्रीनशॉट लेकर स्टेटस पर डाल दिया था। तो व्हाट्सएप से ज़रूर से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, है ना। भाषा संबंधी कुछ अपडेट आया था कि इंग्लिश वालों को किनको प्रायोरिटी दी जाएगी सिलेक्शन के अंदर, तो वो सारी चीज़ें मैंने व्हाट्सएप पर आपको प्रोवाइड करवा दी है, एक बार से आप ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। बाकी ऐप का लिंक और हमारा वेबसाइट का लिंक है ना, और अपना टेलीग्राम वगैरह सभी का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। Okay, thank you.